अस्सलाम बच्चों, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से? आवाज़ आ रही है बच्चों? चले जी ग्रुप वगैरह पे मैसेज करते हैं अपने रिस्पेक्टिव ग्रुप पे कि क्लास स्टार्ट हो चुकी है। एक मिनट बाद हम इंशाल्लाह क्लास स्टार्ट कर रहे हैं बच्चों, सेट है? चलें बच्चों स्टार्ट करें। आवाज़ क्लियर आ रही है सबको? चलें बच्चों, थोड़ा बहुत जवाब दे दीजिएगा ताकि हम जल्दी क्लास स्टार्ट करें, जल्दी ऑफ करें। चलें जी, बिस्मिल्लाह करते हैं। आज लास्ट क्लास में हमने ये सीख लिया था कि कंपनी किनको बनाना ज़रूरी है, कैसे बना सकते हैं, कैसे फॉर्म कर सकते हैं और कैसे रजिस्टर्ड हो सकते हैं। रजिस्टर्ड होने के लिए कोई डॉक्यूमेंट सबमिट करवाने पड़ेंगे, सही है। वो डॉक्यूमेंट क्या आते हैं, वो दो तीन डॉक्यूमेंट्स थे, मेमोरेंडम था, आर्टिकल था, बस ये एक दो वर्ड हमने पकड़े और इन दो वर्ड्स के बेसिस में जितने भी सेक्शंस थे उन सारी चीज़ों को हमने डिस्कस कर लिया। फॉर एग्जाम्पल मेमोरेंडम के कंटेंट में आता था कि जी नाम, तो नाम से रिलेटेड जितने सेक्शन थे सारे पढ़ लिए। मेमोरेंडम के कंटेंट से रिलेटेड आता था आपका एक एड्रेस, तो रजिस्टर्ड ऑफिस से रिलेटेड जितने भी सेक्शंस थे वो हमने पढ़ लिए। मेमोरेंडम से रिलेटेड आ रहा होता था आपके पास कि जी आपका प्रिंसिपल लाइन ऑफ बिजनेस क्या है, उससे रिलेटेड जितने भी सेक्शन थे वो पढ़ लिए। प्लस यहाँ पे जो कुछ लिखा है वो तो रहेगा, लेकिन इसके अलावा भी अगर आप मेमोरेंडम को अल्टर करने जाते हैं तो अल्टरेशन ऑफ मेमोरेंडम का सेक्शन भी अप्लाई हो जाएगा। यहाँ तक प्यारे बच्चों बात समझ आती है सबके। आज चूंकि अब हम कंपनी इनकॉर्पोरेट हो चुकी है, कंपनी इनकॉर्पोरेट हो चुकी है, तो हमें अगला काम ये करना पड़ेगा प्यारे बच्चों। देखें दो तीन चीजें यहाँ पे हम पढ़ सकते थे, डायरेक्टर का सेक्शन भी पढ़ सकते थे, मीटिंग्स भी पढ़ सकते थे। आज की क्लास में हम इंशाल्लाह मीटिंग्स पढ़ने जाएंगे। उसका रीजन है, रीजन ये है कि बिकॉज डायरेक्टर की जो इलेक्शंस भी हो रही होती है ना, वो मीटिंग्स में हो रही होती है, ठीक है, और बहुत सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज की मीटिंग से रिलेटेड होती है। तो आज की क्लास में हम इंशाल्लाह मीटिंग्स पढ़ेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम इंशाल्लाह डायरेक्टर पढ़ेंगे। स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन सबको क्लियर है प्यारे बच्चों? जो वर्ड्स दिख रहे हैं क्लियर है? पूरा एक हैंड आउट है यहाँ पे, और ये हैंड आउट बहुत ही कोई लॉजिकल तरीके से बनाया है, तो इसको थोड़ा सा हम इंशाल्लाह यहाँ पे देख लेते हैं। डन हो गया बच्चों?
चलें जी, सबसे पहली चीज, सबसे पहली मीटिंग जो हमारे पास है, सबसे पहली मीटिंग जो हमारे पास है प्यारे बच्चों वो कौन सी है? वो है स्टैट्यूटरी मीटिंग, सही है। चलें जी, सबसे पहली जो मीटिंग हमारे पास है वो स्टैट्यूटरी मीटिंग है। किन कंपनी के ऊपर रिक्वायरमेंट है? Every public company having a share capital, सही है। हर पब्लिक कंपनी, अच्छा पब्लिक कंपनी क्यों है थोड़ी देर में समझ आ रहा है क्यों public company having a share capital के ऊपर है। इस मीटिंग की टाइम लिमिट क्या है? इस मीटिंग की टाइम लिमिट है within a period of 180 days from the date at which the company is entitled to commence business, पहला, और within 9 months from the date of its incorporation. Last class में प्यारे बच्चों ये इनकॉर्पोरेशन वाली बात हम पढ़ चुके थे। जिस दिन आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मिलेगा उस पर जो डेट लिखी हुई थी उस डेट के ना-, 9 मंथ्स में या उसके बाद जब आपको कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस मिलेगा उसके 180 डेज में, विच एवर इज अर्लियर। इस टाइम लिमिट में आपने एक स्टैट्यूटरी मीटिंग करनी है किनको? Every public company having a share capital. इसका मतलब है अगर एक कंपनी बनी होगी और उसका शेयर कैपिटल है तो शेयर्स इश्यू हुए होंगे, कैश रिसीव्ड हुआ होगा, वो पैसा खर्च हुआ होगा। बस यही सारी चीजें, यही सारी चीजें इसके कंटेंट का पार्ट है जिसे थोड़ी देर में पढ़ लेते हैं। रिक्वायरमेंट, रिक्वायरमेंट क्या है इन कंपनीज को? इन कंपनी को requirement to hold a general meeting of the member of the company to be called the statutory meeting. इनकी एक्सेप्शंस क्या है? दो एक्सेप्शन है प्यारे बच्चों। पहली एक्सेप्शन है provided that in case of first annual general meeting of a company is decided to be held earlier, थोड़ी देर में एजीएम पढ़ेंगे, no statutory meeting shall be required. अगर आपने एजीएम कर ली इस टाइम लिमिट के दौरान, जो टाइम लिमिट बयान की गई है इस टाइम लिमिट के दौरान अगर आपकी एजीएम भी ड्यू हो जाती है, सही है, या एजीएम ड्यू नहीं भी होती, आप कहते हैं कि ठीक है जी मैंने एजीएम करनी है, मैं पतना टाइम है, मैं इस टाइम के दौरान एजीएम कर सकता हूँ, आप एजीएम कर लेते हैं, तो चूंकि आप एजीएम कर चुके हैं तो उसके बाद ये वाली रिक्वायरमेंट आपके ऊपर अप्लाई नहीं होगी, सही है। इसमें एक टेक्निकल कॉन्सेप्ट है, थोड़ी देर में डिस्कस करता हूँ। अच्छा, ये अप्लाई किसके ऊपर होगा? Every public company having a share capital. तो इसका मतलब है जब आप कंपनी इनकॉर्पोरेट हुए थे तो आप प्राइवेट कंपनी के तौर पे भी इनकॉर्पोरेट हो सकते हो, और बाद में अगर कन्वर्ट हो गए तो क्या ये सेक्शन अप्लाई होगा? उसके ऊपर ये कहता है the provision of this section shall not apply to a public company which convert itself from a private company after 1 year of incorporation. जहां रजिस्ट्रार ने आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन दिया, अगर उसके एक साल के अंदर आप कन्वर्ट हो गए तो फिर आपको स्टैट्यूटरी मीटिंग करवानी पड़ेगी, और अगर एक साल गुजर चुका है उसके बाद आप कन्वर्ट हुए, public company having a share capital बन गए, चूंकि आप every public company having a share capital है, आपके ऊपर फिर भी ये सेक्शन अप्लाई नहीं होगा। बच्चों के यहाँ तक क्लियर है सब?
बेहतरीन हो गया। The notice the notice of a statutory meeting shall be sent to the member at least 21 days before the date fixed for the meeting. जिस दिन आपकी मीटिंग होगी उससे 21 दिन पहले आपको नोटिस देना होगा, सही है? अच्छा इसको भी थोड़ा सा मार्क कर रहा हूँ, कुछ टेक्निकल कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं, सही है? मेरी बात याद रखिएगा, आज की क्लास में देख रहे हैं आप, ये सारा कंटेंट हमने पढ़ना है और हम इंशाल्लाह इंशाल्लाह एक घंटे में इसको पढ़ लेंगे। और जहाँ हमें ये चीज समझ में आ जाएगी, सारे सेक्शन की लिंकिंग हमें समझ आ जाएगी। डन हो गया बच्चों, थोड़ा सा एक्टिव रहना। आप यूँ समझना कि आज सवा दस पे हम क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, सवा ग्यारह पे हमारी ग्यारह, सवा ग्यारह पे क्लास खत्म हो जाएगी और आप सोच नहीं सकते एक महीने में, एक घंटे में हम मीटिंग के कितने अच्छे सेक्शंस पढ़ लेंगे। चलिए जी, The notice of a statutory meeting shall be sent to the member at least 21 days before the date fixed for the meeting, along with the statutory report, along with a statutory report. सही है, आपने साथ में स्टैट्यूटरी, इसी रिपोर्ट की वजह से तो ये मीटिंग कंटेंट करनी है। अच्छा भाई, तो कंटेंट क्या होंगे स्टैट्यूटरी रिपोर्ट के? The statutory report shall state the total number of shares allotted, भाई कितने शेयर्स अलॉट हुए, कितना पैसा रिसीव हुआ, and abstract of the receipts of the company and the payment made thereout up to a date within 15 days of the date of the report. सही है, तो जो आपकी स्टैट्यूटरी रिपोर्ट की डेट होगी उसको इस सारे चीजों का आप इस तरीके से समझिएगा। इसके ऊपर मैं थोड़ी सी बच्चों को कंफ्यूजन होती है, मैं इसको थोड़ा सा आपको इस तरीके से एक्सप्लेन कर दूं। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल आपकी मीटिंग होने जा रही है 22 मार्च को, समझने की कोशिश करिएगा, सही है। 22 मार्च को अगर आप स्टैट्यूटरी जनरल मीटिंग कॉल करने जा रहे हैं तो नोटिस कितने दिन पहले देना पड़ेगा प्यारे बच्चों? 21 दिन का नोटिस देना पड़ेगा, सही है। तो फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मैं ये कहता हूं कि मैं फर्स्ट मार्च को नोटिस दे रहा हूं। नोटिस के साथ क्या जाएगा प्यारे बच्चों? नोटिस के साथ क्या जाएगा प्यारे बच्चों? जल्दी बता दें, नोटिस के साथ क्या जाएगा? स्टैट्यूटरी रिपोर्ट जाएगी। नोटिस के साथ एनेक्स्ड होगी, सही है, स्टैट्यूटरी रिपोर्ट जाएगी। अब जब स्टैट्यूटरी रिपोर्ट में, अच्छा स्टैट्यूटरी रिपोर्ट में क्या आएगा? Cash received against shares allotted और abstract of receipts and payment, receipts and payment. तो जिस दिन मुझे स्टैट्यूटरी रिपोर्ट बना, जिस दिन मुझे स्टैट्यूटरी रिपोर्ट नोटिस के साथ देनी है, तो जाहिर सी बात है उस दिन तक तो मैं रिसीट्स एंड पेमेंट नहीं कर सकता। तो जो फर्स्ट मार्च से प्रीवियस 15 डेज होंगे, प्रीवियस 15 डेज होंगे आपके, आपने रिसीट्स और पेमेंट वहां तक बता दूंगे। फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल डेट आपकी आती है, मैं अज्यूम कर रहा हूँ, पंद्रह फरवरी, पंद्रह दिन बनते हैं लेट से पंद्रह फरवरी, अगर फर्स्ट मार्च से पीछे जाऊं मैं तो पन-, आपकी, आपकी स्टैट्यूटरी रिपोर्ट में जो रिसीट्स एंड पेमेंट होगा ये पंद्रह फरवरी तक तो होना चाहिए। अगर सोलह हो जाए बहुत अच्छी बात है, सत्रह हो जाए और अच्छी बात है, लेकिन क्या चौदह फेब हो सकता है प्यारे बच्चों? क्या तेरह फेब हो सकता है?
बेहतरीन हो गया मेरे प्यारे बच्चों, बेहतरीन हो गया। अच्छा इन्हीं तीनों चीजों पे रिक्वायरमेंट है कि आपने सर्टिफाई करवाना है, चूंकि नंबर्स इन्वॉल्व हो गए और नंबर का मास्टर कौन है, नंबर का मास्टर ऑडिटर कहलाता है। इन्हीं तीन चीजों को आपने सर्टिफाई करवाना है। कैसे सर्टिफाई करवाना है? ऑडिटर सर्टिफाई कराना है। अच्छा, स्टैच्यूटरी रिपोर्ट में और क्या कंटेंट आएंगे? The name, address and the occupation of the directors, chief executive, secretary, auditors and legal advisor of the company and the changes if any which have occurred since the date of the incorporation. ये भी स्टैच्यूटरी रिपोर्ट में बताना है। ये इंफॉर्मेशन है जो ऊपर बॉक्स बना हुआ है, ये नंबर्स है। The particulars of any contract, the modification of which is to be submitted to the meeting for its approval together with the particular of modification or proposed modification. अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट में मॉडिफिकेशन आई है या आप करने जा रहे हैं, ये भी स्टैच्यूटरी रिपोर्ट में बताएंगे। The extent to which underwriting contracts if any have been carried out and not been carried out together with the reason. अगर आप अंडरराइटिंग कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हुए हैं, अंडरराइटिंग कॉन्ट्रैक्ट आपका सिलेबस का पार्ट नहीं है, बट ये नॉर्मली फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बैंक के साथ एक अरेंजमेंट होता है कि जी अगर मेरे शेयर शेयर होल्डर ने नहीं लिए तो बैंक कहता है कि जी मैं फिर आपको फाइनेंस कर दूंगा। From the date of incorporation, बिल्कुल बिल्कुल जहरान, बिल्कुल बिल्कुल। The particulars of any commission or brokerage paid or to be paid in connection with the issue of sale of shares to any director, chief executive, or to any company which is a private company which on which he is a director. Normally जो कंपनी बना रहा होता है, नॉर्मली जो कंपनी बना रहा होता है, तो जो कंपनीज बना रहे होते हैं, जाहिर सी बात है वो कहते हैं कि मैं भी दस का शेयर खरीदूं, बाकी जो बाद में आ रहा है वो भी दस रुपए का शेयर खरीदे, तो उनको नॉर्मली कमीशन या ब्रोकरेज या फिर कहा जाता है कि यार हम कोई कमीशन ब्रोकरेज पे नहीं कर रहे, तुम दस की जगह मुझे आठ रुपए दे दो शेयर के, सही डिस्काउंट पे शेयर ले लो तुम। तो अगर ऐसी कोई चीज होने जा रही है तो ये डिटेल्स भी आपको बतानी पड़ेंगी। A brief account of the state of the company's affairs since its incorporation and the business plan, including any changes or proposed changes affecting the interests of shareholder and business prospect of the company. तो जो आपका पूरा कंपनी अफेयर्स है, जो सिंस इनकॉर्पोरेशन आपके बिजनेस प्लान क्या है, वो सारी चीजें भी आपको कम्युनिकेट करनी पड़ेंगी बच्चों के। यहाँ तक बात समझ आती है? ये मेरे पास स्टैट्यूटरी रिपोर्ट के कंटेंट होंगे, इसमें कुछ नंबर्स भी होंगे और इसमें कुछ इंफॉर्मेशन भी होगी। नंबर्स क्या है? शेयर्स कितने इशू करें, पैसा कितना आया और जो पैसा आया वो कहाँ खर्च किया आपने, सही है। और इसके ऊपर एक सर्टिफिकेशन ऑफ ऑडिटर भी होगी। इंफॉर्मेशन क्या होगी भाई, डायरेक्टर कौन लोग हैं, इनके एड्रेसेस क्या है, इनकी ऑक्यूपेशन क्या है और इनमें कोई चेंजेस आई है कि नहीं आई। जो मॉडिफिकेशन हुआ है अगर किसी कॉन्ट्रैक्ट में, या आप चाहते हैं कि किसी कॉन्ट्रैक्ट में मॉडिफिकेशन हो जाए, वो डिटेल्स आप बता दें। क्या अंडरराइटिंग कॉन्ट्रैक्ट करवाया है, नहीं करवाया तो क्या रीजन है, क्यों नहीं करवाया, ये बता दें। कोई कमीशन ब्रोकरेज वगैरह पे करी है वो बता दें। और कंपनी के हालात कैसे चल रहे हैं, किस तरीके से चल रहे हैं, सिंस इनकॉर्पोरेशन वो बता दें। डन हो गया प्यारे बच्चों। ये जो स्टैट्यूटरी रिपोर्ट है, चूंकि उसको सर्टिफाई कौन करेगा प्यारे बच्चों, उसको सर्टिफाई कौन करेगा बच्चों, इसको सर्टिफाई कौन करेगा प्यारे बच्चों? इस दुनिया में पहले मैनेजमेंट आई है कि ऑडिटर आया?
जबरदस्त जबरदस्त। तो इसका मतलब है ये जो स्टैच्यूटरी रिपोर्ट होगी इसको सीईओ साइन करेगा और एटलीस्ट एक डायरेक्टर साइन करेगा, और लिस्टेड कंपनी केस में सीईओ और एटलीस्ट एक डायरेक्टर साइन करेगा करेगा, एक और बंदा ऐड हो जाएगा, इसका नाम क्या है, सीएफओ। प्यारे बच्चों को यहाँ तक बात समझ आती है, जब ये साइन करेंगे तभी ऑडिटर सर्टिफाई करेगा, अदरवाइज ऑडिटर सर्टिफाई नहीं करता, इसलिए ये रिक्वायरमेंट यहाँ पे इंक्लूड की गई है। भाई इन सारे प्रोसेस में इस स्टैच्यूटरी मीटिंग से रिलेटेड डायरेक्टर की क्या जिम्मेदारी है? इन सारे प्रोसेस से रिलेटेड डायरेक्टर की क्या जिम्मेदारी है? डायरेक्टर की जिम्मेदारी है मीटिंग से पहले the director shall cause a copy of the statutory report along with the report of the auditors as aforesaid to be delivered to the registrar for registration forthwith after sending the report to the जिस 21 दिन पहले। अच्छा मुझे बताइए ये रिपोर्ट कब सेंड करनी है, ये रजिस्ट्रार को रिपोर्ट कब सेंड करनी है मेरे भाई, क्या टाइमलाइन है? 21 दिन पहले जहाँ मेंबर को नोटिस गया इमीडिएटली, फोर्थविथ का मतलब है इमीडिएटली, इमीडिएट बेसिस पे, इमीडिएट बेसिस पे आपने किसको करना है, आपने रजिस्ट्रार को भी करना है। 10 दिन 15 दिन का डिले नहीं करना आपने, सही है, इमीडिएट बेसिस पे आपने, सही है। डायरेक्टर की जिम्मेदारी आयद की गई है। मीटिंग, मीटिंग के वक्त डायरेक्टर की क्या जिम्मेदारी है? The director shall cause a list showing the names, occupation, nationality and address of the members of the company and the number of shares held by them respectively to be produced at the commencement of the meeting and to remain open and accessible to any member of the company during the continuance of the meeting. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये डायरेक्टर की जिम्मेदारी है कि उसने नाम, पता, नेशनैलिटी, एड्रेस मेंबर्स के ओपन रखने ताकि हर मेंबर चेक कर सके किसके पास कितने शेयर्स हैं, कितने शेयर्स नहीं है, कौन कंपनी, कौन पाकिस्तान में रहता है, कौन पाकिस्तान से बाहर रहता है, क्या ऑक्यूपेशन है उसकी। ये सारी चीजें क्यों जरूरी है प्यारे बच्चे, सारी चीजें इसलिए जरूरी है बिकॉज कल को आपने मिला जुला के प्रॉक्सीज फॉर्म करनी होगी, कल को आपने मिला जुला के कोई रेजोल्यूशन पास करनी होगी, तो इसके लिए बड़ा जरूरी है कि मेंबर्स आपस में एक दूसरे को जानते हो। ठीक हो गया प्यारे बच्चों। भाई मेंबर का क्या राइट है? मेंबर साहब मीटिंग के दौरान, मेंबर साहब मीटिंग के दौरान क्या कर सकते हैं भाई? Shall be at the liberty to discuss any matter related to the formation of the company, जो चाहे डिस्कस कर सकते हैं, सही है, और arising out of the statutory report, और स्टैच्यूटरी रिपोर्ट से रिलेटेड भी जो चाहे डिस्कस कर सकते हैं, whether, whether previous notice has been given और नॉट। अगर कोई नोटिस नहीं भी दिया हुआ, नोटिस में वो नहीं भी लिखा हुआ, वो एजेंडा का पार्ट नहीं है, उसके बावजूद मेंबर इज एट लिबर्टी, वो जो मैटर चाहे डिस्कस कर सकता है, प्रोवाइडेड दैट रेजोल्यूशन या डिसीजन नहीं लिया जाएगा अनलेस उस मैटर को नोटिस का पार्ट बनाया गया। But no resolution of which notice has not been given in accordance with the article may be passed. तो रेजोल्यूशन पास नहीं हो सकता, डिस्कशन लाजमी हो सकती है। बच्चों को यहाँ तक बात समझ आती है?
आखिरी चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है प्यारे बच्चों, आखिरी चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है adjournment. The meeting may adjourn from time to time and at any adjourned meeting any resolution of which notice has been given in accordance with the articles either before or after the original meeting may be passed and an adjourned meeting shall have the same power as an original meeting. ऐसा हो सकता है कि स्टैच्यूटरी जनरल मीटिंग एडजर्न हो जाए, अगले हफ्ते चली जाए, दस दिन बाद चली जाए, चार दिन बाद चली जाए। तो अगर मीटिंग एडजर्न हो जाएगी तो उस मीटिंग के भी वही राइट्स होंगे, सब कुछ वही होगा जो मेरी ओरिजिनल मीटिंग्स की होती है, सही है। लेकिन एक बात, इस एडजर्नमेंट हम कौन सा सेक्शन पढ़ रहे हैं प्यारे बच्चों? मुझे कोई सेक्शन बताएगा हम कौन सा सेक्शन पढ़ रहे हैं? बच्चों कौन सा सेक्शन पढ़ रहे हैं? 131 पढ़ रहे हैं ना। जहाँ 131 पढ़ रहे हैं, 131 एंड कहाँ पे हो रहा है? 131 एंड हो रहा है एडजर्नमेंट में। द मीटिंग में adjourn from time to time and at any adjourned meeting any resolution of which notice has been given in accordance with the article either before or after the original meeting may be passed and an adjourned meeting shall have the same power as an original meeting. मैं फौरन से जहां सेक्शन 131 खत्म हो रहा है मैंने उसके साथ नीचे आपको लिंक कर दिया क्या सेक्शन 146 जो कि आपको कहता है resolution passed at the adjourned meeting, सही है। और अगर आप देखें any resolution of which the notice has been, any resolution, तो resolution pass where a resolution is passed at an adjourned meeting of a company, the holder of any class share, the board, the creditor of company, the resolution shall for all the purposes be treated as having been passed on the date on which, on which it was in fact passed and shall not be deemed to have been passed on any earlier date. अगर आपकी पहली, अगर आपकी एजीएम, अगर आपकी for example statutory general meeting पहली तारीख को हो रही है, सही है, एडजर्न होकर 15 तारीख पे आ गई, अगर 15 तारीख को कोई डिसीजन लिया गया है प्यारे बच्चों तो इट विल बी कंसीडर्ड कि जी आपका, आपका ये रेजोल्यूशन 15 तारीख को पास हुआ है, पहली तारीख को पास नहीं हुआ। क्या यहाँ तक क्लियर है? तो इस हैंडआउट में आपको एक खास बात ये दिखेगी कि जो लफाजी आपको यहाँ पे दिख रही होंगी उससे, उससे रिलेटेड सेक्शन होगा वो भी मैंने आपको आपस में लिंक कर दिया है। अगर ये हैंडआउट मैं आपके साथ गो थ्रू कर लूंगा तो आपको क्विक रिवीजन में इंशाल्लाह बड़ी आसानी होगी। ऐसे 5-6 हैंडआउट होंगे, पेपर से एक बार पहले घुमा लेंगे इंशाल्लाह तो पेपर पास आपका हो जाएगा। डन हो गया प्यारे बच्चों, आगे बढ़े जी, चले जी। अगली चीज, अगली चीज हमारे पास है एनुअल जनरल मीटिंग कंपनी।
किसकी रिक्वायरमेंट है? Statutory meeting every public company having a share capital, AGM हर कंपनी की रिक्वायरमेंट है भाई, सही है जी, एवरी कंपनी की रिक्वायरमेंट है। टाइम लिमिट, जिस तरह वहां पे टाइम लिमिट थी यहाँ भी टाइम लिमिट है कि shall hold an annual general meeting within 16 month from the date of its incorporation and thereafter once in every calendar year within a period of 120 days following the close of its financial year. सही है, जो पहली एजीएम होगी वो आपके डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन के 16 महीने के अंदर होनी चाहिए और उसके बाद हम जो आपका फाइनेंशियल ईयर होगा जिसमें आपके जिसमें आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रेजेंट हो रहे होंगे, इसके 120 दिन के अंदर आपने एजीएम कंडक्ट करवानी है। क्या एक्सटेंशन मिल सकती है? हाँ जी, एक्सटेंशन मिल सकती है, provided that in case of a listed company the commission and in any other case the registrar may for any special reason extend the time by a period not exceeding 30 days. तो 30 दिन तक आपको एक्सटेंशन मिल सकती है एजीएम कंडक्ट करने की। अगर आप लिस्टेड कंपनी है तो कमीशन के पास जाएंगे, लिस्टेड कंपनी के अलावा कोई है तो आप, आप रजिस्ट्रार के पास जाएंगे। भाई एजीएम होगी कहां पे? भाई एजीएम होगी कहां पे? An annual general meeting shall in the case of a listed company be held in the town in which the registered office of the company is situated or in a nearest city. अच्छा जी, जबरदस्त। Members right residing outside the registered office location. अगर कोई मेंबर ऐसा है, अगर कोई मेंबर्स ऐसे हैं जो कि for example registered office Karachi में है और लेट से वो लाड़काना वगैरह में रहते हैं, सखर में रहते हैं, तो provided that at least 7 days prior to the date of the meeting on the demand of a member residing in a city who hold at least 10% of the total paid up capital or such other person as may be specified, a listed company must provide the facility of video link to such members, enabling them to participate in its annual general meeting. क्या यहाँ तक बात समझ आती है प्यारे बच्चों? अगर लिस्टेड कंपनी होगी तो वहां पे अगर वो लाड़काना में है तो लाड़काना में उनको एक वीडियो लिंक फैसिलिटी प्रोवाइड करनी होगी, वहां पे एक जगह लेनी होगी और उस जगह पे क्या कहते हैं कैमरा माइक सब कुछ लगाना होगा ताकि वो ताकि वो जो मेंबरान है 10% से ज्यादा रिप्रेजेंट करते हैं वो मीटिंग को अटेंड कर सकें। बच्चों के यहाँ तक बात समझ आती है सबके? भाई इसका नोटिस कब होगा? The notice of an annual general meeting shall be sent to the members and every person who is entitled to receive notice. इसको मैं थोड़ी देर के लिए मार्क कर रहा हूं, who is entitled to receive notice at least 21 days before the date fixed for the meeting. Done हो गया भाई। लिस्टेड कंपनी के लिए एक स्पेशल रिक्वायरमेंट है, provided that in case of a listed company such notice shall be sent to the commission in addition to in addition to it is being dispatched in the normal course to members, and the notice shall also be published in English and Urdu language at least one at least in one issue each of daily newspaper of respective languages having nationwide circulation. अगर आप लिस्टेड कंपनी है, एजीएम करने जा रहे हैं तो भाई ये जो नोटिस है ये कमीशन को भी जाएगा, प्लस इसके साथ साथ ये जो नोटिस ऑफ एजीएम है ये आपका इंग्लिश और उर्दू लैंग्वेज में, इंग्लिश और उर्दू न्यूज़पेपर में भी जिसके नेशन वाइड सर्कुलेशन है वहां पे भी पब्लिश होगा। क्या यहाँ तक बात समझ आती है? ये हमारे पास कुछ रिक्वायरमेंट्स है प्यारे बच्चों, किस चीज की?
एजीएम की। अगली चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है हमारे पास वो है calling of extraordinary general meeting. All general meeting of a company other than AGM and SGM shall called shall be called extraordinary general meeting. इन दो मीटिंग के अलावा अगर कोई मीटिंग होगी तो वो ईओजीएम में आएगी। The board may at any time call EOGM to consider any matter which require approval of company in general meeting. तो बोर्ड अगर चाहे तो वो ईओजीएम चाहे किसी भी मैटर जिसमें कंपनी की अप्रूवल रिक्वायर्ड है वो ईओजीएम बुला सकता है। मेंबर्स का भी राइट है भाई ईओजीएम कॉल करने का, था बोर्ड शेल, लेकिन मेंबर्स खुद से कॉल नहीं करेंगे, मेंबर ने जिन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को अपॉइंट किया उनको खत लिखेंगे। The board shall at the requisition made by the members in case of a company having share capital representing not less than one tenth of the total voting power on the date of deposit requisition, and in case of a company not having share capital not less than one tenth of the total member, forthwith immediately proceed to call an extraordinary general meeting. Board की मर्जी है, बोर्ड का डिस्कशन है, वो खुद चाहे जब चाहे ईओजीएम कॉल कर सकता है। लेकिन जहाँ मेंबरान जिनके पास one tenth of the power है, अगर उन्होंने बोर्ड को एक रिक्वेजिशन भेज दी, एक रिक्वेस्ट लिख दी कि भाई हम चाहते हैं कि एक ईओजीएम हो इस मैटर के ऊपर, तो बोर्ड के ऊपर ये मैंडेटरी है, इमीडिएटली ईओजीएम कॉल करेगा। क्या यहाँ तक बात समझ आती है प्यारे बच्चों? अच्छा, ये जो मेंबर्स देंगे तो इसका रिक्वेजिशन का कंटेंट क्या होगा भाई? The requisition shall state the object of the meeting, जाहिर सी बात है, be signed by the requisition and deposit at the registered office of the company. ये कुछ रिक्वायरमेंट है, आपने कंप्लाई करनी पड़ेगी। अगर बोर्ड प्रोसीड नहीं करता, क्योंकि रिक्वेजिशन आपने जमा करा दी रजिस्टर्ड ऑफिस में, तो जो अब बॉल है वो बोर्ड के कोर्ट में, सही है। अगर बोर्ड प्रोसीड नहीं करता, if the board does not proceed within 21 days from the date of the requisition being so deposit to cause a meeting to be called, the requisitionist may themselves call the meeting. But in either case, any meeting so called shall be held within 90 days from the date of deposit of the requisition. अगर बोर्ड, अच्छा ये जो लिखा हुआ है प्यारे बच्चों, if the board does not proceed within 21, इसका क्या मतलब है? 21 दिन के अंदर मीटिंग हो जानी चाहिए। मैंने पहली तारीख को रिक्वेजिशन जमा कराई है कंपनी में, तो क्या 21 तारीख तक मीटिंग हो जानी चाहिए? नहीं, 21 तारीख तक, 21 within 21 days meeting proceed. क्या मतलब इसका कि भाई मीटिंग का नोटिस चला जाना चाहिए। समझ आ रही है बात? 21 दिन में मीटिंग कंडक्ट करना जरूरी नहीं है, 21 दिन में एटलीस्ट अगर 21 दिन गुजर गए और आपको नोटिस नहीं मिला, फिर मेंबरान के पास ये राइट है, फिर मेंबरान के पास ये राइट है कि वो इमीडिएटली मीटिंग कॉल कर सकते हैं। But in both cases, in both cases meeting जो होगी वो विद इन 90 डेज ही होगी प्यारे बच्चों के। यहाँ तक बात समझ आती है? इससे एक्सीड नहीं कर सकते आप।
Manner of meeting, any meeting called under subsection 5 by the request shall be called in the same manner as nearly as possible. जो मीटिंग के खर्चे होंगे प्यारे बच्चों, वो कौन देगा? वो कौन बियर करेगा? वो कंपनी रिम्बर्स करेगी। और कंपनी किससे लेगी? कंपनी डायरेक्टर से लेगी। क्या यहाँ तक बात समझ आती है? जो भी मीटिंग के रीजनेबल खर्चे होंगे, वो सारे के सारे कंपनी से रिम्बर्स किए जाएँगे, कंपनी से क्लेम किया जाएँगे। और कंपनी किससे रिम्बर्स करेगी? कंपनी डायरेक्टर से पैसे वो लेगी। जो नोटिस होगा प्यारे बच्चों, जो नोटिस होगा वो एग्जैक्टली सेक्शन 55 के तहत आपने सर्व करना है। इसका मतलब है वही 21 दिन वाली रिक्वायरमेंट है, लेकिन provided that in case of a company other than listed, if all the members entitled to attend and vote in any extraordinary meeting so agree, a meeting may be held at a shorter notice. Listed company के अलावा कोई छोटी कंपनी है, प्राइवेट कंपनी है, आठ दस मेंबरान है, वो आठ दस मेंबरान एग्री कर जाते हैं, यार ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट मैटर आ गया, फौरन से मीटिंग कॉल करनी चाहिए और इसमें डिस्कस करते हैं हम। तो अगर वो आठ दस मेंबरान एग्री हो जाए, सही है, और साइन कर दें, तो भाई वो मीटिंग फिर दस दिन के नोटिस पीरियड पे भी हो सकती है, दो दिन के नोटिस पीरियड पे भी हो सकती है। बच्चों के यहाँ तक बात समझ आती है हमें? ये हमने तीन डिफरेंट सेक्शन पढ़े। किसके डिफरेंट सेक्शन पढ़ लिए प्यारे बच्चों? यस यस तलाब, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट बिल्कुल अप्लाई नहीं होगी, बिल्कुल भी। आप exception for the notice of time limit EOGM के लिए, हाँ ईओजीएम के लिए। एजीएम में ऐसा कोई सेक्शन नहीं दिखेगा आपको, एसजीएम में ऐसा कोई सेक्शन नहीं दिखेगा बच्चे। डन है? किसके लिए? किसके लिए? ईओजीएम के लिए। जबरदस्त। एक्स्ट्राऑर्डिनरी जनरल मीटिंग कॉल इसलिए करनी है बिकॉज कोई बहुत ही अर्जेंट मैटर है। मैं एजीएम, मेरी एजीएम चार महीने बाद होने वाली है, मैं एजीएम का वेट कर नहीं सकता। एक सेकंड है यार, ठीक हो गया प्यारे बच्चों। यहाँ पे देखिए अब तीन हमने मीटिंग्स के सेक्शन पढ़ लिए प्यारे बच्चों, बड़ा इंपॉर्टेंट है, बड़ा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। अब जो हम आगे के सेक्शन पढ़ने जा रहे हैं, सही है, एडजर्नमेंट से, एडजर्नमेंट से रिलेटेड हमने ये वाले सेक्शन में पढ़ लिए। इस हैंड आउट का जो पर्पस है और जो इस रिवीजन का पर्पस है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको ये समझने की कोशिश कर लीजिएगा। भाई जगह जगह आपको दिख रहा है क्या, मीटिंग, एनुअल जनरल मीटिंग, तो फिर कुछ एक सेक्शन आ गया इसके बाद सेक्शन 134 जिसका नाम है provision as to meeting and vote, सही है। और यहाँ पे हमारे पास कुछ सेक्शंस हैं, अगर इन सेक्शंस को आप गौर से देखेंगे ना प्यारे बच्चों, अगर इन सेक्शंस को आप गौर से देखेंगे, ये एक्चुअल में यही सेक्शन है जो ऊपर हमने पढ़ लिया। क्या ये बात समझ आती है? नीचे जो हम ग्रीन से हाईलाइट करने जा रहे हैं वही चीजें जो ऊपर हम पर्पल से ऑलरेडी हाईलाइट कर चुके हैं। ये मेरी बात समझ आती है बच्चों?
बच्चों मेरी ये बात समझ आती है जो मैं आपसे कह रहा हूँ? For example, for example AGM में हमने पढ़ा and who is entitled to receive notice, who is entitled to receive notice, तो कौन entitled to receive notice? तो आपको इसका आंसर कहां से मिलेगा? Provision as to meeting and votes. क्या यहां तक बात समझ आती है? आपने पढ़ा एजीएम में कि भाई अगर मेंबर्स के पास राइट है, अगर वो रजिस्टर ऑफिस के अलावा किसी और शहर में रहते हैं तो उनके पास ये राइट है, तो ये राइट उनको कम्युनिकेट कैसे किया जाएगा? Provision as to meeting and votes. प्यारे बच्चों के यहाँ तक बात समझ आती है? 21 दिन पहले जगह जगह आपने पढ़ा, 21 दिन पहले नोटिस देना पड़ेगा, 21 दिन पहले, तो नोटिस में होगा क्या? ये सारी बातें आपको क्या आंसर मिलेगा, कहां से आंसर मिलेगा? Provision as to meeting and votes. बच्चों के यहाँ तक क्लियर है? For example the following provision shall apply to the general meeting. General meeting का मतलब, इसका मतलब ऊपर जितनी भी मीटिंग आपसे डिस्कस की गई है उन सब के ऊपर ही अप्लाई होगा, ठीक है। Content of the notice, a notice of the meeting, ऊपर क्या लिखा हुआ था? 21 दिन पहले नोटिस जाएगा, तो भाई नोटिस के अंदर क्या लिखा हुआ होगा? नोटिस जाएगा तो 21 दिन पहले, लेकिन नोटिस के अंदर लिखूं क्या मैं? The notice of the meeting specifying the place, day and hour of the meeting along with a statement of the business to be transacted at the meeting. क्या यहां तक बात समझ आती है प्यारे बच्चों? ये कंटेंट होगा नोटिस का, नोटिस के अंदर ये लफाजी या अंग्रेजी लिखी हुई होगी। नोटिस किसको देना है? Shall be given to every member, every director, any person जो अगर मर गया, बैंकरप्ट हो गया, तो उसका जो लीगल सक्सेसर होगा वो, and to the auditors of company. इसको मैं कहां से लिंक कर सकता हूं प्यारे बच्चों, जल्दी से बता दें। इस सब सेक्शन को मैं कहां से लिंक कर दूं, जल्दी से बता दें बच्चों। चलें छेती छेती, इस सब सेक्शन को मैं कहां से लिंक कर दूं? जबरदस्त जबरदस्त। Who is entitled to receive, प्यारे बच्चों के यहां तक बात समझ आती है। इसका आंसर कहां लिखा हुआ है? सेक्शन 134 का सब सेक्शन 2 में लिखा हुआ है बच्चों। डन हो गया। मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि इस क्लास का जो असल पर्पस है वो यही है। अब ये सुनिएगा, in case of a listed company, in the case of a listed company, if certain members who hold 10% of the total paid up capital reside in a city, it shall be mentioned in the notice, it shall be mentioned in the notice that such member may demand the company to provide them the facility of video link for attending the meeting. इसको कहां से लिंक कर लूं प्यारे बच्चों, जल्दी से बताएं इसको कहां से लिंक कर लूं प्यारे बच्चों?
चलें बच्चों, बस ज़बरदस्त। क्या ये बात समझ आ रही है? क्या ये बात समझ आ रही है मेरे बच्चों को? बेहतरीन हो गया बच्चों, बेहतरीन हो गया। तो provision as to meeting and votes में आपको वही सेक्शन मिलेंगे जिसके जवाब ऊपर 132, 131, 132, 133 में नहीं है कि नोटिस जाएगा, ठीक है जाएगा, कितने दिन पहले जाएगा? 21 दिन पहले जाएगा, लेकिन नोटिस में लिखा हुआ क्या होगा इसका आंसर आपको 131, 132, 133 नहीं बताएगा। सही है, नोटिस के अंदर क्या लिखा हुआ होगा ये आंसर आपको वहां पे नहीं मिलेगा। मेंबर्स के पास राइट है तो ये मेंबर्स का राइट कम्युनिकेट कैसे किया जाएगा? क्या आप ये एक्सपेक्ट करेंगे वो कंपनीज एक्ट पढ़ेगा? नहीं, आप नोटिस में ये लिख के देंगे प्यारे बच्चों के। यहाँ तक बात समझ आती है? For the purpose of subsection 1, in the case of an annual general meeting, all the business to be transacted shall be deemed special other than. ये जो आपके अगर ये एजीएम में अगर आप ये चार, अगर ये चार काम आप कर रहे हैं, अगर आप ये चार काम कर रहे हैं प्यारे बच्चों, और ये किसके ऊपर अप्लाई होगा? सिर्फ और सिर्फ एनुअल जनरल मीटिंग के लिए अप्लाई होगा। सही है, सिर्फ और सिर्फ एनुअल जनरल मीटिंग अप्लाई होगा। ये चार आप काम कर रहे हैं तो ये आपके ऑर्डिनरी बिजनेस कहलाएंगे। इन चार काम के अलावा जो भी काम होगा प्यारे बच्चों वो क्या कहलाएगा? वो क्या कहलाएगा जल्दी से बता दें, वो क्या कहलाएगा? वो आपका स्पेशल बिजनेस कहलाएगा। सही है, वो चार काम कौन से हैं? Financial statement, declaration of dividend, election and appointment of director and the appointment of auditor. ये ऑर्डिनरी बिजनेस कहलाएगा। ये एजीएम में होता ही है, इसी चीज के लिए एजीएम की जाती है, तो ये ऑर्डिनरी बिजनेस कहलाएगा। हाँ, इसके अलावा अगर आप कोई और काम करने जा रहे हैं, इन चार के अलावा अगर कोई और एजेंडा भी है, कोई और बिजनेस भी आप करना चाह रहे हैं, तो वो आपका स्पेशल बिजनेस कहलाएगा। अच्छा भाई, वर्ड आ रहा है, वर्ड आ रहा है, कौन सा वर्ड आ रहा है समझने की कोशिश करिएगा। कौन सा वर्ड आ रहा है मेरे प्यारे बच्चों? शैल बी डीम्ड स्पेशल। तो फौरन से नीचे स्पेशल बिजनेस पढ़ लेते हैं। Where any special business to be transacted at a general meeting, there shall be annexed. Word पे गौर करिएगा, नोटिस के अंदर की बात नहीं कर रहा, नोटिस के साथ स्टेपलर होगा, एनेक्स्ड होगा। To the notice of the meeting a statement setting out all the material facts concerning such business, including in particular the nature and extent of the interest, if any, thereon of every director, whether directly or indirectly, and where any item of the business consists of according to of an approval to any document by the meeting, the time when and the place where the document may be inspected shall be specified in the statement. प्यारे बच्चों का यहां तक बात समझ आती है? मैं ये समझने की कोशिश करेगा। नोटिस के साथ, नोटिस के साथ एक स्टेटमेंट लगेगा और स्टेटमेंट के अंदर सारे मटेरियल फैक्ट्स बताए जाएंगे, डायरेक्टर का इंटरेस्ट बताया जाएगा, और अगर आपने कोई एग्रीमेंट अप्रूवल कराना है तो उस एग्रीमेंट को आप कहां पे इंस्पेक्ट कर सकते हैं वो भी उस स्टेटमेंट के अंदर होगा, नोटिस के अंदर नहीं। नोटिस के साथ जो स्टेटमेंट एनेक्स होगा उस स्टेटमेंट की अंग्रेजी में ये सारे मैटर्स हमारे डिस्क्राइब होंगे। बच्चों के यहां तक बात समझ आती है?
बेहतरीन हो गया प्यारे बच्चों, बेहतरीन हो गया। अब तक हमने क्या पढ़ा? अब तक हमने ये पढ़ लिया भाई, नोटिस जाएगा, नोटिस में ये लिखा होगा, ये ऑर्डिनरी बिजनेस है, ये स्पेशल बिजनेस है, स्पेशल। अब एक्चुअल में क्या होने जा रहा है? अब एक्चुअल में मेंबर पार्टिसिपेट करेंगे। ये सारे काम, ये सारे काम, ये सुनिएगा, ये सारे काम प्यारे बच्चों, ये बी लिख रहा हूं, बी का मतलब ये बिफोर मीटिंग करना है, सही है, ये बिफोर मीटिंग करना है। ये वाला काम एट मीटिंग में होगा। क्या मतलब? The members of a company may participate in the meeting personally, through video link और बाय प्रॉक्सी, सही है। इस हैंडआउट को समझने की कोशिश करेगा। पहली बार हम प्रॉक्सी का वर्ड पढ़ने जा रहे हैं और फॉरन से हमने प्रॉक्सी का वर्ड कहाँ पे लिखा हुआ है? प्रॉक्सी का वर्ड लिखा हुआ है सेक्शन 134 में, और बराबर में ही आपको दिख जाएगा क्या सेक्शन 137, जिसमें प्रॉक्सी से रिलेटेड सारी रिक्वायरमेंट है। बच्चों को यहाँ तक बात समझ आ रही है? एक चीज और समझ लें यहाँ पे, एक चीज और समझ लें मेरे प्यारे बच्चों, ये जो स्पेशल बिजनेस पढ़ा हमने, ये स्पेशल बिजनेस हमने कहाँ पढ़ा? ये स्पेशल बिजनेस हमने पढ़ा सेक्शन 134 में। स्पेशल बिजनेस के साथ हमारे पास सेक्शन 140 लिंक्ड हो जाता है। मैं वापस से बता दूं आपको, we are sorry, for the purpose of subsection 1, in case of an AGM all the business to be transacted shall be deemed special other than this, सही है। तो notice of resolution, the notice of a general meeting of a company shall state the general nature of each business to be proposed to be considered and deal with at a meeting, and in case of a special resolution accompanied by a draft resolution. अब ये वाली बात सेक्शन 134 में भी नहीं बताई है। इसका मतलब है अगर आपसे कहे कि मैं एक स्पेशल बिजनेस करने जा रहा हूं, प्यारे बच्चों का पेपर में सवाल आता है कि मैं एक स्पेशल बिजनेस करने जा रहा हूं, हाँ जी, तो नोटिस के साथ क्या अटैच होगा? बच्चों अगर मैं स्पेशल बिजनेस करने जा रहा हूं, नोटिस के साथ क्या अटैच होगा? नहीं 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 नहीं, नोटिस के साथ क्या अटैच होगा? आ statement setting out all material fact, सही है। लेकिन अगर उस बिजनेस को, वो जो स्पेशल बिजनेस है उसमें स्पेशल रेजोल्यूशन रिक्वायर्ड है, अगर उस स्पेशल बिजनेस में स्पेशल रेजोल्यूशन रिक्वायर्ड है, अब क्या करेंगे? अगर उस बिजनेस में स्पेशल रेजोल्यूशन रिक्वायर्ड है तो प्यारे बच्चों वो ड्राफ्ट रेजोल्यूशन भी लगेगा। क्या यहां तक बात समझ आ रही है? खुदा का वास्ता है, खुदा का वास्ता है, इस सेक्शन को सेक्शन 140 के साथ लिंक कर लीजिएगा। रेजोल्यूशन जो आपने पास करवाना है ना, जो चीज एग्री करवानी है मेंबर से, क्या एग्री करवानी है? We hereby confirm that, we hereby resolve that कि the company can may enter into a transaction with company B in which a director is interested. ये आपने मेंबर से साइन करवाना है ना, तो ये रेजोल्यूशन कहलाता है, ड्राफ्ट रेजोल्यूशन कहलाता है। बच्चों समझ आ रही है मेरी बात?
बेहतरीन हो गया। तो ये हैंड आउट जो कि क्लास में तो हमने बहुत ज़्यादा डिटेल में इसको लिंक में करके पढ़ा था, मीटिंग हमारा कोई <clears throat> कोई एक महीना चला था, लेकिन इस हैंड आउट से हमारे क्विक रिविजन हो जाएगा। बच्चों, बेहतरीन समझ आ रही है बात? मेंबर्स के पास राइट है। आप कहते हो मैंने ये चार काम कराने हैं। इक्कीस दिन पहले मेंबर के पास नोटिस है मेंबर कहता है, अबे इतना बड़ा इंपॉर्टेंट मैटर है, इसमें हमसे पूछा ही नहीं जा रहा, या इसको तो डिस्कस करना चाहिए। The member having not less than 35% voting power in the company may get, sorry 35% नहीं 5 है ये। The members having not less than 5% voting power in the company may give notice of a resolution and such resolution together with the supporting statement if any which they propose to be considered at the meeting shall be forwarded as to reach the company. In the case of a company requisition by the member together with the requisition, वो जो ऊपर EOGM की बात चल रही थी, अगर EOGM के साथ सुनिएगा, content of requisition shall state the object, सही है, ऑब्जेक्ट और साथ में क्या लग जाएगा, जल्दी से बता दें, एक और चीज क्या लग जाएगी, नोटिस ऑफ अ रेजोल्यूशन। बच्चों यहाँ तक बात समझ आ रही है? बच्चों समझ आ रही है? तो अगर पेपर में सवाल आए कि भाई ईओजीएम होने जा रही है, मेंबर कॉल करने जा रहे हैं, बताएँ रिक्विजिशन कंटेंट क्या होगा इसका रिक्विजिशन का, तो सिर्फ आंसर यहाँ से नहीं होगा, है आंसर कहाँ से होगा, आंसर यहाँ से भी होगा। बच्चों समझ आ रही है बात? In any other case, at least 10 days before the meeting and the company shall forthwith immediately circulate such resolution to all members. इसका मतलब है अगर आप मेंबर हैं और आपके पास 5% या मेंबरान के पास मिला के 5% से ज्यादा वोटिंग पावर है, तो वो कंपनी को कह सकते हैं कि हम चाहते हैं कि मीटिंग में इन चीजों के ऊपर भी डिस्कशन हो। बच्चों डन हो गया यहाँ पे। अब मीटिंग के दौरान member of a company may participate in the meeting personally through video link और by proxy. Responsibility of chairman, the chairman of the board if any shall preside as a chairman at अब भाई जो इतने बिजनेसेस करने इतने रेजोल्यूशन पास करवाना, तो मीटिंग लीड कौन करेगा? The chairman, chairman of the board if any shall preside as a chairman at every general meeting of the company, but if there is no such chairman or if at any meeting he is not present within 15 minutes of the time appointed for holding the meeting or is unwilling to act as a chairman, any one of the director present may be elected to be the chairman, and if none of the director is present or is unwilling to act as a chairman, the members present shall choose one of their member to be the chairman. तो जी मीटिंग को प्रिसाइड कौन करेगा? चेयरमैन करेगा। अगर चेयरमैन मौजूद नहीं है 15 मिनट तक या फिर वो अनविलिंग है, तो इसके जो डायरेक्टर्स होंगे, जो डायरेक्टर्स होंगे वो अपने आप में से किसी को इलेक्ट करेंगे।
इलेक्ट करेंगे एज अ चेयरमैन और अगर डायरेक्टर जो इलेक्ट हुआ है या फिर डायरेक्टर भी मौजूद नहीं है तो इसके बाद जो हमारे पास मेंबर्स होंगे वो अपने आप में से किसी एक को इलेक्ट करेंगे और वो बन जाएगा आपका चेयरमैन सही है? अब भाई जब मीटिंग होगी तो वोट होगा तो वोटिंग शेयर्स कैसे कैलकुलेट होंगे? In the case of a company having a share capital every member shall have votes proportionate to the paid up value of the shares और फ्रैक्शनल वोट्स आप कंसिडरेशन में नहीं लोगे, सही है? फ्रैक्शनल वोट्स को यस बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखें वर्ड क्या लिखा हुआ है? जहरान, थोड़ा आप समझने की कोशिश करिएगा। The members present shall choose one of their member to be the chairman सही है? ये लिखा हुआ है। आ, सवाल जहरान साहब का बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जो प्रॉक्सी जो प्रॉक्सी होगा क्या वो भी चेयरमैन बन सकता है? तो मैं आपको चीज़ बता दूँ बराबर में प्रॉक्सी का सेक्शन लिखा हुआ है प्यारे बच्चों और प्रॉक्सी की कंडीशन ही क्या है? A proxy must be a member unless the article of the company permit the appointment of the non member सही है? तो चूँकि प्रॉक्सी भी मेंबर होगा तो इसका मतलब है और यहाँ भी कौन सा वर्ड यूज़ हो रहा है मेरा प्यारा बच्चा? यहाँ भी कौन सा वर्ड यूज़ हो रहा है? जल्दी से बता दो। मेंबर हो रहा है तो इसका मतलब है कि जी वो बंदा भी चेयरमैन बन सकता है। जहरान साहब क्लियर है आप? चलें जी, ज़बरदस्त। In the case of a कम अच्छा अब अब मेरे पास वोट्स आ गई है, वोट डालूं कैसे? On a poll vote may be given either personally or through video link or by proxy or through postal ballot in a manner and subject to the condition as may be specified. ये मेरी बात समझने की कोशिश करेगा। यहाँ पे मैं सिर्फ़ मोड ऑफ़ वोट्स को रोक रहा हूँ। क्यों? इसके नीचे आप जितने भी सेक्शन देख रहे हैं voting by show of hands सही है? Declaration by the chairman show of hands demand for poll poll through secret ballot time of taking ये जितने भी सेक्शन है, किससे रिलेटेड है? ये सारे के सारे किससे रिलेटेड है? ये वोटिंग से रिलेटेड है। मैं इसको थोड़ी देर में आपको पढ़ा रहा हूँ प्यारे बच्चों। क्या यहाँ तक बात समझ आती है हमें? क्लियर है हम सारे यहाँ पे? बेहतरीन हो गया बच्चों। सिर्फ़ पंद्रह बीस मिनट की क्लास और है। ये जो मीटिंग आपकी हुई है, ये जो मीटिंग आपकी हुई है प्यारे बच्चों, एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, मैं इसके साथ आपको एक सेक्शन पढ़ाने जा रहा हूँ जिसका नाम है कोरम ऑफ़ जनरल मीटिंग। सही है? ये मीटिंग, ये वाले काम जो है, ये कोरम पे डिपेंड नहीं करते। कौन से वाले काम? ये प्रोविज़न एज टू मीटिंग एंड वोट्स में मैंने चीज़ें कुछ लिखी हैं। कुछ काम ऐसे हैं जो कि कोरम से डिपेंड, कोरम पे डिपेंडेंट ही नहीं है। कौन से वाले भाई?
शुएब साहब, मेरे पास आठ शेयर्स हैं। कंपनी कहती है कि भाई हर पाँच शेयर पे एक वोट होगा। तो मेरे पास आठ शेयर है, मेरे कितने वोट बने? वन पॉइंट सिक्स जो कि मेरे पास फ्रैक्शनल वोट आ गए फ्रैक्शनल वोट काउंट नहीं होगा, मेरा एक ही वोटिंग पावर होगा। क्लियर हो गया? तो ये नहीं होगा जी डायरेक्टर ये वाला अपॉइंट करना तो मैं कहूँगा मैं अपने डेढ़ वोट डायरेक्टर को देता हूँ। नहीं यार, या तो एक वोट दूँगा या दो वोट दूँगा ना बच्चों। हाँ जी, मैं कुछ पूछ रहा हूँ आपसे। ये कोरम ऑफ़ जनरल मीटिंग ये कब अप्लाई होगा? ये जितने कामों के पीछे मैंने बिफोर लिखा हुआ है, क्या इसके लिए कोरम रेलिवेंट है? ये तो मीटिंग से पहले की बात है ना। सही है? जब मीटिंग जिस दिन मीटिंग है, जिस दिन मीटिंग है, सही है? जिस दिन मीटिंग है, उस दिन कोरम वाला सेक्शन अप्लाई किया जाएगा। द कोरम इसका मतलब है, इसका मतलब है समझने की कोशिश करिएगा, समझने की कोशिश करिएगा। चेयरमैन तक चेयरमैन तक चीज़ें सही चलती रहेंगी, सही है? चेयरमैन जैसे ही अपॉइंट हो जाएगा और चेयरमैन के लिए भी क्या टाइम रखा हुआ है? क्या टाइम रखा हुआ है? फिफ्टीन मिनट्स क्यों? फोर्टी फाइव मिनट्स क्यों नहीं रखा? फोर्टी फाइव मिनट्स क्यों नहीं रखा? बिकॉज़ तीस मिनट के अंदर आपने कोरम डिसाइड करना है। तो कोरम डिसाइड करने वाला कौन होगा? कौन डिसाइड करेगा कोरम पूरा है कि नहीं है? हर कोई अपना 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 करेगा। कौन डिसाइड करेगा कोरम पूरा है कि नहीं है? चेयरमैन तो चेयरमैन की अपॉइंटमेंट कितने मिनट पहले हो जानी चाहिए? विद इन फिफ्टीन मिनट चेयरमैन की जहाँ चेयरमैन अपॉइंट हो गया, सही तभी उधर पंद्रह मिनट की लिमिट लिखी गई है। इट मीन्स जो चेयरमैन होगा वो मीटिंग को लीड करेगा। अगर वो मौजूद नहीं है पंद्रह मिनट तक, तीस मिनट नहीं लिखा, पंद्रह मिनट तक, अगर वो पंद्रह मिनट तक मौजूद नहीं है तो कोई और आएगा चेयरमैन। जब वो चेयरमैन आ जाएगा तो ये देखा जाएगा कि क्या कोरम पूरा है। Quorum public institute not less than ten members present personally और through video link who represent not less than 25% of the total voting power either of their own account or as proxies. Public listed company के लिए 10 मेंबरान का पर्सनली मौजूद होना ज़रूरी है। ये सुन लीजिएगा मेरी बात को। ये दो रिक्वायरमेंट है, बच्चा यहाँ पे कंफ्यूज हो जाता है। पब्लिक लिस्टेड कंपनी के लिए 10 मेंबरान का पर्सनली और वीडियो लिंक में भी उसी बंदे की शक्ल दिखनी चाहिए। सही है? प्रॉक्सी वाला नहीं। मेंबरान जो होगा वो पर्सनली मौजूद दस होने चाहिए और उनके पास उनके पास जो मेम्बरान मौजूद है, उनके पास जो वोटिंग पावर्स होंगे प्यारे बच्चों, वो कितना रिप्रेजेंट करेंगे? वो कितना रिप्रेजेंट करने चाहिए? वो 25 परसेंट और उस 25 परसेंट की कैलकुलेशन में हिसाब किताब में आप प्रॉक्सी वाले को भी कंसीडर कर सकते हो। क्या यहाँ तक बात समझ आती है? इसको आप यूँ समझिएगा, इसको आप यूँ समझिएगा मेरे प्यारे बच्चों। फॉर एग्ज़ाम्पल एक से लेके मेरे पास नाइन मेम्बरान है, मेरे पास टोटल मीटिंग में।
एक सेकंड यार। मेरे पास प्यारे बच्चों टोटल मीटिंग में कितने मेंबर्स मौजूद हैं? जल्दी जल्दी जल्दी, कितने मौजूद हैं? ग्यारह। इनमें से दस, इनमें से दस पर्सनली मौजूद है या घर में बैठ के वीडियो लिंक यूज़ कर रहे हैं। ठीक है? एक जो मेंबर है, ये कैसे है? ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? ये प्रॉक्सी को रिप्रेजेंट कर रहा है। डन हो गया प्यारे बच्चों। क्या दस वाली कंडीशन पूरी हो गई? इन दस के पास जो शेयर्स हैं, वो ट्वेंटी फोर परसेंट है। और ये जो प्रॉक्सी वाला है, ये जो प्रॉक्सी वाला है, इसके पास जो शेयर्स हैं, वो टू परसेंट है। क्या कोरम पूरा हो गया? यस प्यारे बच्चों, कोरम पूरा हो गया। क्यों? बिकॉज़ जब 25 परसेंट आप कैलकुलेट करोगे तो प्रॉक्सी को भी कैलकुलेट करोगे। लेकिन जब मेम्बरान की तादाद आप कंसिडर कर रहे हो तो वो मेम्बरान आप कंसिडर करोगे जो पर्सनली प्रेजेंट होगा। डन हो गया बच्चों? Any other company having share capital, two members present personally or through video link represent not less than 25% of the total voting power either of their own account or as proxies. Company not having share capital as provided in the article. Agar quorum provided if within half an hour from the time appointed for the meeting a quorum is not present, अगर तो वो मेंबरान ने रिक्विजिशन के थ्रू जो थोड़ी देर पहले ईओजीएम से पढ़ा है, अगर उन्होंने कॉल की हुई है, मीटिंग डिसॉल्व हो जाएगी, अब ज़िंदगी भर ये मीटिंग नहीं हो सकती। In any other case it shall stand adjourned to the same day in the next week at the same time and place, and if at the adjourned meeting a quorum is not present within half an hour from the time appointed for the meeting, the members present personally or through video link being not less than two shall be a quorum unless the article provides otherwise. तो जो मीटिंग है वो एडजर्न हो जाएगी अगले हफ़्ते सेम तारीख सेम टाइम सेम वेन्यू और अगर उस वक्त भी कोरम मौजूद नहीं हुआ प्यारे बच्चों तो अगर सिर्फ़ दो लोग भी मौजूद है ना पर्सनली तो वो दो लोग भी कोरम तसव्वुर किए जाएँगे unless the article provide otherwise. Done हो गया प्यारे बच्चों। अब जो ये मीटिंग हुई है प्यारे बच्चों, कोरम पूरा होगा तो मीटिंग होगी।
जी जी, बिल्कुल जहरान, बिल्कुल। अगर कोरम होगा तो मीटिंग होगी, जब मीटिंग होगी तो रेजोल्यूशन पास किए जाएँगे, चार रेजोल्यूशन, पाँच रेजोल्यूशन, छह रेजोल्यूशन। लेकिन इसमें कोर्ट के पास ये पावर है कि वो किसी भी proceeding of the general meeting general meeting को इनवैलिड करार दे सकता है। क्या मतलब इसका? बाय होम कोर्ट के पास बात कब जाएगी? कोर्ट कभी भी, वो जो कहते हैं ना सो मोटो नोटिस लेगा। कोर्ट इन केसेस में सो मोटो नोटिस नहीं लेगा। कोर्ट के पास जाना पड़ेगा, कौन जाएगा? On a petition by the members having not less than 10% of the voting power in the company. किस ग्राउंड पे जाएँगे? इस ग्राउंड पे that the proceeding of a general meeting be declared invalid by reason of a material defects or omission. For example, आपको नोटिस में नहीं बताया गया कि एग्रीमेंट कहाँ से देखा जाएगा, सही है? नोटिस में नहीं लिखा हुआ था कि डायरेक्टर का इंटरेस्ट है, बाद में पता चला कि डायरेक्टर का भी इसमें इंटरेस्ट था, सही है? In the notice और irregularity in the proceeding of the meeting announce किया गया कि जी चले एक से दो लंच टाइम और नमाज़ टाइम है, आप सारे लंच और नमाज़ टाइम में गए, पता चला उसके दरमियान एक रेजोल्यूशन पास कर दिया गया, सही है? Which prevented members from using effectively their right, तो कोर्ट में डिक्लेयर सच प्रोसीडिंग और पार्ट। सच प्रोसीडिंग का मतलब यह है कि कोर्ट बोलेगा ये पूरी एजीएम इनवैलिड हो गई भाई, या सच पार्ट, ये जो एक से दो के दरमियान जो डिसीज़न लिया गया था या जो ये वाला रेजोल्यूशन था, ये वाला जो एजेंडा था, इसको इनवैलिड करार दिया जाता है और डायरेक्शन दी जाती है कि फ्रेश जनरल मीटिंग कॉल की जाए प्यारे बच्चों। लेकिन ये पिटिशन भी आपने कब फाइल करनी है? Within thirteen days of the meeting प्यारे बच्चों। डन हो गया? बस। अब मेरी बात सुनिएगा, अब मेरी बात समझने की कोशिश करिएगा। Member of a company may participate in the meeting personally through video link और क्या लिखा हुआ है मेरे प्यारे बच्चों? और प्रॉक्सी। तो प्रॉक्सी का राइट किसके पास है? तो इसका मतलब है सेक्शन 134 के, सेक्शन 134 के सब सेक्शन 4 में लिखा गया है। क्या लिखा गया है? प्रॉक्सी का वर्ड लिखा गया है, प्रॉक्सी का वर्ड लिखा गया है। और इस प्रॉक्सी से रिलेटेड सारे के सारे आंसर कहाँ से मिलेंगे मेरे प्यारे बच्चे आपको? सेक्शन 137 से। ये हैंड आउट समझ आ रहा है प्यारे बच्चों? ये हैंड आउट समझ आ रहा है आपको? ये एक बार आप घुमा लेंगे पेपर से पहले इंशाल्लाह सारी चीजें। तो राइट ऑफ प्रॉक्सी, कौन प्रॉक्सी अपॉइंट कर सकता है? A member of a company entitled to attend and vote at a meeting of the company may appoint another person as his proxy. ये खुदा का वास्ता है, समझने की कोशिश करिएगा प्यारे बच्चों। ये लिखा हुआ क्या है यहाँ पे? Members of a company may participate in the meeting personally. तो क्या मीटिंग में सिर्फ़ मेंबर पार्टिसिपेट करते हैं? Who is entitled to receive notice? जल्दी।
Who is entitled to receive notice? जल्दी छेती छेती। डायरेक्टर, ज़बरदस्त। ऑडिटर, तो क्या ऑडिटर किसी को प्रॉक्सी बना सकता है? है जी? नहीं प्यारे बच्चों, मीटिंग में चार लोग मौजूद है, लेकिन प्रॉक्सी का राइट किसको दिया गया है प्यारे बच्चों? खुदा का वास्ता इस तरह समझने की कोशिश करिएगा। अगर पेपर में सवाल आ जाए कि भाई ऑडिटर ने प्रॉक्सी अपॉइंट कर ली, तो आप ये ना सोचेगा अभी टीचर ने तो पढ़ाया नहीं है, आप ये ना सोचेगा law में कुछ नहीं लिखा हुआ, law में लिखा हुआ है। सही कह रहा हूँ गलत कह रहा हूँ? Law में इसका जवाब लिखा हुआ है कि ऑडिटर प्रॉक्सी अपॉइंट नहीं कर सकता। समझ आ रही है बच्चों? सिर्फ मेंबर के पास ये राइट है, provided that unless the article, ये कंडीशन पढ़ चुका हूं मैं, सही है, ये वाली कंडीशन मैं आपके साथ पढ़ चुका हूं। अच्छा, अब खुदा का वास्ता है मेरी बात, ओ भाई मेंबर्स के पास राइट है प्रॉक्सी का, मेंबर के पास एक और राइट था एजीएम में, जल्दी बता दें, मेंबर्स के पास एक और राइट था एजीएम में, किस चीज का राइट था? राइट याद आ रहा है ये राइट? मेंबर के पास एक और चीज का राइट था, ये सामने लिखा हुआ है मेरे बच्चों, सामने लिखा हुआ है, मेंबर के पास एक और चीज का राइट था, वो कह सकता है मैं लाड़काना में बैठा हुआ हूं, चलो बेटा मुझे वीडियो लिंक फैसिलिटी प्रोवाइड करो, याद आ रहा है? तो जब इसका ये राइट था, जब इसका ये राइट था तो प्यारे बच्चों ये कहां लिखा गया था? समझ आ रहा है? तो नोटिस में लिखना था, नोटिस में लिखना था। तो अगर प्रॉक्सी भी तुम्हारा राइट है, प्रॉक्सी भी तुम्हारा राइट है, बस मेरे प्यारे बच्चों जबरदस्त, ये इस हैंडआउट का फायदा है। ये बड़ा स्ट्रक्चर्ड वे में और बड़ा ही मेहनत करके इसको बनाया है ताकि आपके सामने तीन चार सेक्शंस आपके सामने आ जाए ताकि पेपर में आप लिख सकें प्यारे बच्चों। अगर प्रॉक्सी का है तो फिर नोटिस में ये लिखा जाएगा, subject to the provision every notice of a meeting of a company shall prominently set out the members right to appoint a proxy. है सही है? तो भाई नोटिस के साथ हमने पढ़ा था, नोटिस के साथ क्या क्या अटैच होगा? है नोटिस के साथ मेरे प्यारे बच्चों क्या क्या अटैच होगा? देयर शैल बी एनेक्स्ड, क्या एनेक्स्ड होगा? स्टेटमेंट। अगर स्पेशल रेजोल्यूशन है तो क्या एनेक्स्ड होगा? ड्राफ्ट रेजोल्यूशन की कॉपी, याद आ रहा है? ड्राफ्ट रेजोल्यूशन की कॉपी याद आ रहा है? तो प्रॉक्सी के साथ भी क्या अटैच हो जाएगा प्यारे बच्चों, जल्दी से बता दें, प्रॉक्सी के साथ भी क्या अटैच हो जाएगा? And such notice shall be accompanied by a proxy form. प्यारे बच्चों जबरदस्त। अगर पेपर में सवाल आ जाए कि एक मीटिंग होने जा रही है, बताएं नोटिस के साथ क्या क्या चीजें एनेक्स्ड होंगी, बताएं नोटिस के साथ क्या क्या चीजें एनेक्स्ड होंगी, तो जो आप मीटिंग करने जा रहे हैं उससे रिलेटेड जो मटेरियल फैक्ट्स है वो एनेक्स्ड होंगे। है अगर कोई स्पेशल रेजोल्यूशन पास करवाने जा रहे हैं तो ड्राफ्ट रेजोल्यूशन की जो कॉपी होगी वो एनेक्स्ड होगी। है और प्रॉक्सी, तीसरी चीज प्यारे बच्चों, तीसरी चीज।
जबरदस्त मेरे प्यारे बच्चों। तीसरी चीज क्या अटैच हो जाएगी प्यारे बच्चों? प्रॉक्सी फॉर्म। द इंस्ट्रूमेंट, बच्चों समझ आ रहा है? The instrument appointing a proxy shall be in writing and be signed by the appointer or his attorney duly authorized writing, or if the appointer is a body corporate, be signed by an officer or an attorney duly authorized by it. Clear हो गया? प्रॉक्सी फॉर्म की टाइम लिमिट होगी कब? क्या टाइम लिमिट होगी? कंपनी में जमा करवाने प्रॉक्सी फॉर्म कब? At least 48 hours before the time for holding a meeting. जहां आवर्स आ गए तो जिस टाइम पे एजीएम होगी उससे 48 घंटे पहले आपने जमा करानी होगी। इस दौरान अगर कोई छुट्टी वुट्टी आ गई उसको कंसीडर करने की जरूरत नहीं है आपको। सही है? मतलब अगर 9 बजे, अगर, अगर फॉर एग्जांपल शाम के 6 बजे, मंडे को शाम के 6 बजे, मंडे को शाम 6 बजे फॉर एग्जांपल एजीएम है, तो अगर आपने फ्राइडे को दोपहर 3 बजे जमा करा दिया है तो कंपनी ये नहीं कह सकती कि 48 घंटे में जो पब्लिक हॉलीडे में इसको कंसीडर, इसको अगर मैं कंसीडर करूं तो ये तो तुमने 48 घंटे पहले जमा नहीं करा, नहीं, वो भी आपने अकाउंट में लेना है। डन हो गया बच्चों? The members or their proxy shall be entitled to any of the fo-, any or all of the following thing in a general sub-, subject to provision section 143. Demand a poll on a question before the meeting in which the poll is demanded to abstain from voting. ये members जो हैं ये प्रॉक्सी वाले के राइट है। अदर मेंबर्स का प्रॉक्सी से रिलेटेड क्या राइट है भाई? Every member entitled to vote at a meeting of the company shall be entitled to inspect during the business hours of the company all proxies lodged with the company. ये बात समझ आ रही है? इसको पता होना चाहिए कि भाई मिस्टर ए के पास, मिस्टर ए के पास 10 प्रॉक्सीज फॉर्म आ चुके हैं और मिस्टर ए 10 लोगों को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो अगर मिस्टर बी चाहता है कि मैंने रेजोल्यूशन पास करवाना है तो मिस्टर बी किसके पास जाएगा प्यारे बच्चों? जल्दी से बता दें, मिस्टर बी किसके पास जाएगा? मिस्टर ए के पास जाएगा। वो मिस्टर सी के पास जाएगा, मिस्टर सी कहेगा मैंने तो मिस्टर ए को प्रॉक्सी फॉर्म अपॉइंट कर लिया है। फॉर एग्जाम्पल वो मिस्टर डी के पास जाएगा, मिस्टर डी बोलेगा मैंने तो मिस्टर ए को प्रॉक्सी फॉर्म अपॉइंट कर लिया है। तो इस चीज को कंसिडर करने के लिए ये राइट है मेंबर्स का कि वो देख सकते हैं प्रॉक्सी फॉर्म को। बच्चों समझ आती है बात यहाँ तक? बिल्कुल बिल्कुल प्यारे बच्चों, प्रॉक्सी भी हो गई। आखिरी चीज हमारे पास कौन सी बची? अभी भी सवा ग्यारह में 10 मिनट रहते हैं और अगले 5 मिनट में प्यारे बच्चों, अगले पांच, अच्छा सॉरी सॉरी एक चीज, एक चीज, अगले 10 मिनट में इंशाल्लाह हम इस पूरे हैंडआउट को कंप्लीट कर लेंगे। प्रॉक्सी से रिलेटेड ही मैंने दो चीजें और आपके सामने लिख दी हैं, रिप्रेजेंटेशन ऑफ बॉडी corporate और रिप्रेजेंटेशन ऑफ फेडरल गवर्नमेंट। अगर, अगर किसी बॉडी कॉर्पोरेट के पास शेयर्स हैं तो वो बॉडी कॉर्पोरेट मेंबर तो है, लेकिन पूरी कंपनी उठ के तो नहीं आ सकेगी प्यारे बच्चों। तो वो किसी बंदे को ऑथराइज करेगा, वो कंपनी किसी बंदे को ऑथराइज करेगी कि फला कंपनी की एजीएम में जाके शिरकत कर लो। प्यारे बच्चों ये प्रोसेस प्रॉक्सी नहीं कहलाता। क्या यहाँ तक बात समझ आ रही है? अगर फेडरल गवर्नमेंट के पास पीएसओ के शेयर्स हैं और कल को पीएसओ की एजीएम होने वाली है, तो क्या फेडरल गवर्नमेंट एजीएम में आएगी? नहीं, फेडरल गवर्नमेंट किसी बंदे को मुंतखब करेगी। वो जो बंदा, जिस बंदे को वो मुंतखब करती है प्रॉक्सी नहीं कहलाएगी। क्या यहाँ तक बात समझ आती है? हाँ, अगर जिस बंदे को ऑथराइज किया गया है वो बंदा अगर आगे किसी को, किसी और को रिकमेंड कर दे या किसी और को बोले कि तुम मीटिंग में चले जाओ, वो बंदा क्या कहलाएगा? वो प्रॉक्सी कहलाएगी। प्यारे बच्चों के यहाँ तक बात समझ आती है? बेहतरीन हो गया। तो हमारे पास सेक्शन 138 भी है, हमारे पास सेक्शन 139 भी है। बड़ा आसान सा सेक्शन है। कहता क्या है? आप बॉडी कॉर्पोरेट और corporation whether, whether or not a company within the meaning of this act which is a member of another company. For example, National Bank of Pakistan के शेयर्स स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान कंपनी नहीं है, अपने कानून के तहत बनी हुई है। जब नेशनल बैंक की एजीएम होगी तो क्या पूरा का पूरा स्टेट बैंक की बिल्डिंग उठ के आ जाएगी? नहीं। Which is a member of another company may by resolution of its board or other governing body authorize an individual to act as its representative at any meeting of that other company, and their individual so authorized shall be entitled to exercise the same power on behalf of the corporation which he represents. A body corporate or corporation, whether or not a company within the meaning of the which is a creditor of another company, may by resolution of its board or other governing body authorize an individual to act as its representative at any meeting of the creditor of that other company held in pursuance of. आप इंशाल्लाह फाइनल में भी जाके पढ़ेंगे, क्रेडिटर्स की मीटिंग कॉल की गई है, तो अगर फॉर एग्जांपल एक कंपनी को नेशनल बैंक ने लोन दिया तो पूरा नेशनल बैंक उठ के नहीं आएगा, नेशनल बैंक क्रेडिटर है, नेशनल बैंक एक बंदे को ऑथराइज करेगा अपने बंदे को कि तुम जाके मीटिंग अटेंड कर लो। और सेम सेक्शन अप्लाई होगा, किसके लिए अप्लाई हो जाएगा प्यारे बच्चों? फेडरल गवर्नमेंट के लिए भी अप्लाई हो जाएगा। डन हो गया यहाँ पे। आखिरी चीज हमारे पास जो है प्यारे बच्चों वो क्या है, वो था हम एक सेक्शन पढ़ रहे थे, हम एक सेक्शन पढ़ रहे थे प्यारे बच्चों, जिसका नाम क्या था? वोटिंग। सही है, voting to be show of, voting to be show of hands in first instance. At any general meeting, a resolution put to the vote of the meeting shall, unless a poll is demanded, be decided on a शो ऑफ हैंड्स। ये चीज हमेशा याद रखेगा, जब भी पोलिंग होगी हमेशा कैसे होगी प्यारे बच्चों, जल्दी से बता दें, हमेशा कैसे होगी? शो ऑफ हैंड से होगी। जब हाथ उठाए जाएंगे तो जाहिर सी बात है ना आपके हाथ काटे जाएंगे ना कुछ किया जाएगा। तो डिक्लेरेशन कैसे की जाएगी कि हाँ भाई फला को अपॉइंट करें, फला को अपॉइंट ना करें। On a vote on a resolution at a meeting on a show of hands, a declaration by the chairman that the resolution has or has not been passed or passed unanimously or by a particular majority is conclusive evidence of the fact without proof of the number or proportion of the votes recorded. जब आप हाथों से काउंट करेंगे, चेयरमैन बैठ के हाथ काउंट नहीं करेगा, तो फिर आप हाथ बीच कर दें, फिर वापस से हाथ उठा लें, तो ये सारी चीजें नहीं होंगी। चेयरमैन देखेगा, चेयरमैन कहेगा मेजोरिटी ने हाथ उठा लिया है, सही है जी, हम रेजोल्यूशन पास करते हैं। इसके लिए उसको कोई चीज रिकॉर्ड करने की जरूरत नहीं, उसका एक डिसीजन ही कंक्लूसिव एविडेंस है। प्यारे बच्चों को यहाँ तक बात समझ आती है हमें? Demand for poll before or on the declaration of the result of the voting on any resolution on show of hands. A poll may be ordered to be taken by the chairman of the meeting of his own motion and shall be ordered to be taken by him on a demand made in that behalf by the members present in person or through video link or by proxy we are allowed and having not less than one tenth of the total voting power. तो अगर मेंबर्स के पास मिला जुला के one tenth of the total voting power है तो वो ये डिसीजन ले सकते हैं कि भाई आप जो है इस चीज का डिसीजन पोलिंग के थ्रू लें और आपने पोल डिमांड, जब भी वो पोलिंग का जाए, पोलिंग अगर कहेगा तो इसका मतलब शो ऑफ हैंड से तो नहीं हो रहा, पोल से होगा। जो पोल किया जाएगा वो कैसे किया जाएगा? पोल हमेशा थ्रू सीक्रेट बैलेट किया जाएगा। Notwithstanding anything contained in the act, when a poll is demanded on any resolution, it may be ordered to be taken by the chairman of the meeting by secret ballot of his own motion and shall be ordered to be taken by him on a demand made in that behalf by the members present in person through video link or by proxy were allowed and having not less than one tenth of the total voting power. क्या यहाँ तक बात समझ आती है? तो अगर आप गौर से देखें तो ये दोनों चीजें एग्जैक्टली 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 सेम है। और यहाँ पे सिर्फ इतना बता रहा है कि जी जब भी पोल डिमांड किया जाएगा तो कैसे डिमांड किया जाएगा? थ्रू सीक्रेट बैलेट डिमांड किया जाएगा। तो भाई पोल की टाइमिंग क्या होगी जब इतना खतरनाक वर्ड यूज हो रहा है, सीक्रेट बैलेट का वर्ड यूज हो रहा है? तो a poll demanded on the election of a chairman और on a question of adjournment shall be taken forthwith. अगर पोल इस चीज के ऊपर डिमांड किया भाई डायरेक्टर की इलेक्शन हो रही है, हम चाह रहे हैं कि यार आ, क्या कहते हैं सीक्रेट बैलेट के थ्रू हो, तो या मीटिंग एडजर्न करनी है कि नहीं करनी, सब हाथ उठा रहे हैं, हाथ उठा रहे हैं, हाथ नहीं उठा रहे, आपने कहा नहीं भाई मैं तो पोल डिमांड करता हूँ, मेरे पास दस परसेंट वोटिंग राइट है, सही है। तो इस केस में, इस केस में इमीडिएटली पोल डिमांड हो जाएगा, इमीडिएटली रिजल्ट अनाउंस हो जाएंगे। इसके अलावा जितना भी टाइम पीरियड होगा उसमें एटलीस्ट, एटलीस्ट प्यारे बच्चों कितने दिन, not more than fourteen days from the day on which it is demanded. प्यारे बच्चों के यहाँ तक बात समझ आती है?
क्लियर है? तो इस हैंड आउट को आप थोड़ा गौर से देखिएगा। तीन हमने सेक्शन पढ़े 131, 132, 133 जब ये तीन सेक्शन हमने पढ़े तो बहुत से सवाल के जवाब जवाब ढूँढने के लिए हम कहाँ चले गए? 134 में चले गए। जब 134 में गए तो एक वर्ड आया प्रॉक्सी का। प्रॉक्सी के लिए हम कहाँ चले गए? 137 में चले गए। जब हम 134 पढ़ रहे थे प्यारे बच्चों तो हमें वोट्स का दिखा। जब वोट्स का दिखा तो हमने 141, 142, 143, 144, 145 पढ़ लिया। क्या यहाँ तक बात समझ आती है प्यारे बच्चों? अगर कहीं एडजर्नमेंट का वर्ड यूज़ हो रहा है तो एडजर्नमेंट की चीज़ें हमने डिस्कस कर ली। क्लियर हो प्यारे बच्चों यहाँ तक? कुछ फ़ायदा हुआ मेरे प्यारे बच्चों? चले जी, ज़बरदस्त ज़बरदस्त प्यारे बच्चों, अपना बेहद ख्याल रखेगा इंशाल्लाह अगली क्लास में डायरेक्टर के साथ मिलेंगे हम। ठीक है जी? Thank you so much thank you so much अपना बेहद ख्याल रखिएगा।